हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज मार्च की चार तारीख है और एक दो दिन से मैं अपने समर गार्डन की तैयारी में थोड़ी व्यस्त हो गई और स्कूल का काम भी था। मध्यान्ह भोजन वितरण का काम आ गया है तो स्कूल भी जाना हो रहा है, तो इसलिए भी मैं लंबी वीडियो अपलोड नहीं कर पाई। दो दिन से मैं शॉर्ट वीडियो ही डाल रही हूँ। और एक कारण और है वीडियो शूट नहीं करने का, हमारे मोहल्ले में श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन हो रहा है, जिससे बैकग्राउंड में बहुत आवाज़ आती है फ्रेंड्स। यदि वीडियो शूट करो तो अभी भी आपको आवाज़ आएगी। आज भी चल रहा है, आज तीसरा चौथा दिन है। तो यहाँ पर सारे गुड़हल के कलेक्शन है। तेज़ हो गई है धूप काफ़ी, ग्रीन नेट लगाना ज़रूरी हो गया है अब। और बहुत सारे काम किए हैं मैंने, बहुत सारे प्लांट्स को मैंने नीचे शिफ्ट कर दिया है पोर्च में। पोर्च के पास एक छोटी सी क्यारी है लंबी सी, वहीं मैंने डाल दिया है। वहाँ दो तीन घंटे की सनलाइट आती है, धूप। और कैलेनकोई के प्लांट को मैंने नीचे शिफ्ट किया है, जरबेरा के प्लांट को नीचे शिफ्ट कर दिया है। और ये देखिए मैंने अडेनियम को प्रूनिंग भी कर दी है। सीड पॉट देखिए बने हुए हैं, अभी तीन चार महीने से ही सीड पॉट लगे हैं इसमें। और एक ये अडेनियम है फ्रेंड्स, इसका कलर देखिए बहुत खूबसूरत। और ये वाला एक, तो इस तरह से दो प्रकार के पिंक कलर के अडेनियम के प्लांट हैं। और ये तो मल्टी ब्रांच वाला एडेनियम का प्लांट था, इसलिए मैंने इसको प्रून नहीं किया। और इसमें भी बहुत सारे ब्रांच है, इसलिए मैंने प्रून नहीं किया है ये दोनों को। इसको रिपॉट करूँगी मैं, और जो हमारा बोनसाई पॉट आता है जिसको मैं बनाई हूँ उसी में मैं लगाऊंगी। और एक अडेनियम का प्लांट ये है जिसको मैंने प्रून किया है, और इसका वीडियो मैं नहीं बना पाई फ्रेंड्स। और यह ये देखिए ये चंपा का प्लांट है, पिछले साल का ये चंपा का प्लांट है, कटिंग से मैंने लगाया हुआ है और इसको रिपोर्ट कर दिया है। ये प्लास्टिक के छोटे गमले में लगा हुआ था, यहीं पर अडेनियम की जो कटिंग थी उनको भी मैंने लगा दिया है। और ये जिसको प्रून किया था अडेनियम प्लांट को मैंने यहाँ पर शिफ्ट कर दिया है। यहाँ दिन भर की सनलाइट नहीं मिलती इनको। और कल ही मैंने एमारिलिस का शॉर्ट वीडियो डाला था, देख रहे हैं फ्रेंड्स ये। और काफ़ी मेच्योर प्लांट जब हो जाता है हमारा एमारिलिस का, तो उसमें फ्लावर्स बहुत सारे आते हैं। स्टिक भी दो तीन स्टिक निकलती है एक ही बल्ब में। और ये तीन साल पुराना प्लांट है, दो साल हो गया है, ये तीसरा साल है। तो देखिए यहाँ पर दो स्टिक निकली है, एक तो निकल गई है और एक निकल रही है। और यहाँ भी देखिए इसमें भी दो स्टिक निकली हुई है।
ये देख रहे हैं फ्रेंड्स ये। और एक बच्ची, छोटी बच्ची ने इस स्टिक को तोड़ दिया था यहाँ से। फिर भी इसमें फ्लावर्स आएँगे, ये देख रहे हैं। और इसका सेट बहुत ही खूबसूरत है। जिस साल मैंने इसको ऐड किया था, उस साल इसमें फ्लावरिंग नहीं हुई थी। उसके नेक्स्ट ईयर हुई पिछले साल और इस साल हो रही है। इस साल तो बहुत अच्छे से हो रही है और बहुत सारे मल्टी अप्लाई हो चुके हैं एमारिलीज के बल्ब भी। और यहाँ एक्जोरा का प्लांट है, इसकी भी मैंने रूट प्रूनिंग करी है कल। बहुत हार्ड रूट प्रूनिंग कर दी है क्योंकि ये टीन के प्लांटर में लगा हुआ था, ये देख रहे हैं, इसी प्लांटर में लगा हुआ था एक्जोरा का प्लांट। और देखिए दो तीन साल तो वो अच्छे से चल जाते हैं, लेकिन इसमें फिर जंग लगना शुरू हो जाता है। ये मधुकामनी का प्लांट है, ये भी दो साल से इसी टीन प्लांटर में है। और ये देखिए कनेर का प्लांट, ये भी टीन प्लांटर में ही है दो साल से। तो मुझे इसको अब निकालना होगा फ्रेंड्स। तो कम खर्च के कारण हम टीन के प्लांटर में तो प्लांट ग्रो कर लेते हैं, लेकिन जब उसको निकालना होता है तो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ता है फ्रेंड्स, क्योंकि छोटे मोटे औजार से ये निकलता नहीं है। बहुत ज़्यादा मेहनत करके इसको बाहर निकालना होता है प्लांट्स को। तो अब सोच रही हूँ मैं कि अब टीन का प्लांटर यूज़ ना करूँ, उससे अच्छा मैं सीमेंट का ही पॉट ले लूँ। लेकिन वही टेरिस गार्डनिंग करने के कारण वज़न ज़्यादा ना हो करके मैं हल्के प्लांटर यूज़ करने का सोचती हूँ फ्रेंड्स, लेकिन टिकाऊ नहीं रहता ज़्यादा। और ये देखिए धूप के कारण गुलाब कैसे हो रहे हैं पत्ते। और हमारा जो ये सेवंती है उसमें सेकेंड लॉट शुरू हो चुका है फ्लावरिंग का, और बहुत अच्छे से फ्लावरिंग आ रही है इसमें भी। मैं कट नहीं करूँगी, फ्लावर्स लूँगी इसमें अभी, और उसके बाद फिर ये फ्लावरिंग बंद कर देगा, फिर हम सेव कर लेंगे इसको। और यहीं पर मेरा कैलन कोई और जरबेरा का प्लांट था जिसको मैंने नीचे शिफ्ट कर दिया है, और इधर सारे विंटर के प्लांट्स को मैंने कोने में रख दिया है। और गजानिया देखिए कितना सुंदर फ्लावरिंग कर रहा है यहाँ पर। और यहाँ पर डॉग फ्लावर, वर्बीना और समर का प्लांट भी है। सनफ्लावर मैंने ऐड किया है अपने गार्डन में, बेबी प्लांट चार लेके आई थी, उसमें बर्ड्स बनना शुरू हो चुके थे फ्रेंड्स। देखिए तीन चार इंच का ही प्लांट है और बर्ड्स बन गए थे, तो मैंने आज ही पिंच किया है, बर्ड्स को हटा दिया है, तभी इसमें बहुत सारे ब्रांच आएंगे, नहीं तो हमारा सिंगल ब्रांच ही रहेगा। ये देख रहे हैं, ये बर्ड्स मैंने पिंच करके हटा दिए।
और ये मिनिएचर वैरायटी का लग रहा है मुझे सनफ्लावर। और यहाँ भी मैंने पिंच किया था, लेकिन देखिए दो बर्ड्स और निकल रहे हैं साइड से। तो ये छोटी हाइट वाला सनफ्लावर का लग रहा है, क्योंकि सनफ्लावर का प्लांट मैंने फ़र्स्ट टाइम ही अपने गार्डन में ऐड किया है इसी साल। और ये सिनेरेरिया का प्लांट है, फ्लावर्स कंप्लीट हो चुके हैं, प्लांट भी ख़राब हो रहा है तो सीड यदि इसका कलेक्ट होता होगा तो मैं सीड कलेक्ट कर लूँगी। और ये मेरा आप देख रहे हैं वो डहलिया का प्लांट है, अब इसके फ्लावर भी मज़ेदार नहीं लग रहे हैं, हटा दूँगी प्लांट्स को और भट्टा का प्लांट, बैगन का प्लांट इसमें लगाऊँगी ग्रो बैग में। और विंटर के ये सारे प्लांट, गेंदा को भी मैंने बहुत सारे हटा दिए हैं। और देखते हैं कब तक और हमारे गार्डन की शान रहते हैं ये विंटर प्लांट। तो यही शेयर करना था आज की वीडियो में। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।